Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Technical Guruji के एक और फ्रेश एपिसोड में। अब खैर मैं ये वीडियो रिकॉर्ड तो कर रहा हूं, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि इसे देखने के बाद काफ़ी लोगों को, खासकर से उन बच्चों को जो Online Games को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उन्हें तो ये वीडियो बिल्कुल भी पसंद नहीं आने वाली है, उन्हें तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा कड़वी लगने वाली है। मैं उनके लिए विलन बन जाऊंगा और एक सेकंड में जो है वो मुझे अपना दुश्मन बना लेंगे। लेकिन मुझसे काबू नहीं हुआ और मुझे लगा कि यार ये जो वीडियो है ना, ये बनाना बनता है, ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि हम इस चीज़ के ऊपर बात करें, और इसीलिए मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ। देखो, मैं वो इंसान हूँ जो टेक्नोलॉजी को बहुत ज़्यादा Support करता हूँ, और ये मैंने आज से नहीं, मैंने काफ़ी टाइम से किया है। मैं हमेशा प्रमोट करूँगा टेक्नोलॉजी को और टेक्नोलॉजी के कारण जो हम अच्छे काम कर पाते हैं उनको भी। Online gaming पिछले कुछ टाइम से India में अगर हम बात करें खासकर से तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ है, और ये देख के मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है जिस तरीके से online games, computer games, mobile games वगैरह आगे और तेज़ी से बढ़ रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री जो एस्टैब्लिश हो रही है वो देख के बहुत अच्छा लगता है। लेकिन इस बारे में हमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि एक्सेसिव Gaming या फिर Gaming का एडिक्शन जो है वो एक टाइप का डिसऑर्डर है। हो सकता है कुछ लोग इस बात पे यकीन करें, कुछ लोग इस बात पे यकीन ना करें, लेकिन ये एक फैक्ट है जो मैं सबसे पहले ही आपके सामने रखना चाहता हूँ। बहुत से बच्चे, बहुत से लोग आज की डेट में गेम्स खेल रहे हैं India में, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन बुराई तब तक नहीं है जब तक आप एक मॉडरेशन में गेम्स को खेलते हैं। अगर आप अपनी जान ले लें उन गेम्स की वजह से, तो भी क्या आप उनको उतना ही Support करेंगे? तो भी क्या आप यही बोलेंगे कि नहीं गेम्स तो एकदम बढ़िया होते हैं? देखिए, किसी चीज़ का बढ़िया होना या बढ़िया ना होना, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं किसी गेम को दोष दे रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें मिल के जब असर डालती हैं किसी एक इंडिविजुअल पे, किसी एक you know इंसान की मेंटल हेल्थ पे, तो ही कहीं ना कहीं हम ऐसे आउटकम्स को आते हुए देखते हैं। अभी रिसेंटली एक केस निकल के आया था और जब से मुझे इसके बारे में मालूम चला ना, मैं यही चीज़ सोचे जा रहा हूँ कि ऐसा कैसे, ऐसा क्या हुआ होगा, ऐसा कैसे हो सकता है। मध्य प्रदेश में एक तेरह साल के बच्चे ने सुसाइड कर लिया क्योंकि वो एक गेम में कुछ चालीस हज़ार रुपये खर्च कर चुका था और उसे लगा कि उसने बहुत बड़ा नुकसान कर दिया है। नुकसान तो खैर हुआ ही, लेकिन उसके लिए उस बच्चे ने, तेरह साल के बच्चे ने अपनी जान ले ली। He is gone. बहुत लोग अभी जस्ट because वो उनके लिए वो गेम के परे कुछ देख ही नहीं पा रहे हैं, वो वो गेम को खेलते हैं, free fire game का नाम है। वो बहुत बार तो ये जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये फेक न्यूज़ है, बहुत बार जस्टिफाई कर रहे हैं कि अरे नहीं उस बच्चे में कुछ होगा, गेम में तो कोई दिक्कत नहीं है। किस हद तक जाओगे यार?
वो लड़का इस दुनिया में नहीं है, ही is gone, वो जा चुका है भाई। स्टिल जस्ट बिकॉज हम उस गेम के परे कुछ देख नहीं पाते हैं, जस्ट बिकॉज हमें लगता है कि यार कहीं कुछ गेम कहीं चला ना जाए, हम जो है कहीं ना कहीं तो आप भी उसी ट्रैक पे हो यार, कहीं ना कहीं तो आप भी वो एडिक्शन का शिकार तो हो चुके हो। पता नहीं, शायद मुझे ऐसा लगता है पिछले साल से जब से बहुत ये जो हमारी स्टडीज़ वगैरह सब ऑनलाइन आ गई हैं, घर पे पेरेंट्स ने बच्चों को मोबाइल फ़ोन जो है वो ज़्यादा एक्सेस दे दिया, या टैबलेट्स वगैरह या जो भी इस तरह के you know gadgets होते हैं जहाँ पे अब उनको नहीं पता है, वो तो ये समझ के दे रहे हैं कि यार बच्चा जो है वो पढ़ाई कर रहा है, और कहीं ना कहीं पढ़ाई करने के लिए काम में आ भी रहे हैं सब चीज़ें, लेकिन वहीं से शायद ये चीज़ें डेवलप हो रही हैं रिसेंटली या क्या समथिंग कि मतलब ऐसा नशा जुनून हो गया है गेम्स को लेके। यार मैंने भी गेम्स खेले हैं, मैं भी खेलता हूँ और कोई हार्म नहीं होता है, लेकिन एक मॉडरेशन में। क्या उस गेम के अलावा हमें कुछ दिखता ही नहीं है क्या कि बस जो है सुबह से लेके रात और रात से लेके सुबह, बस जो है वो हमारी दुनिया उस गेम में सिमट के रह गई है। ऊपर से India में आप सभी भी ये बात जानते होंगे कि जो हमारे पेरेंट्स हैं वो इस मामले में कितने मासूम, कितने भोले होते हैं, उन्हें नहीं पता कि आप फ़ोन पे क्या कर रहे हैं। अक्सर आप उन्हें बहका सकते हैं, आप उन्हें कुछ भी बहाना दे सकते हैं और वो क्या कर पाएंगे, उनको क्या पता है कि आप फ़ोन में क्या कर रहे हैं। अगर आप बोल देंगे कि मुझे डिस्टर्ब मत करो, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, तो वो तो आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे ना। जिस तरीके से हम समझते हैं इंडियन पेरेंट्स जो होते हैं वो नहीं समझते हैं ये सब चीज़ें। और ऐसे में तेरह साल के बच्चे का सुसाइड कर लेना, मतलब क्या ये चीज़ अंदर तक नहीं छेद करती है किसी के कि उस बच्चे ने फंदे से लटक के अपनी जान दे दी और एक नोट लिख के गया है वो कि वो गेम में चालीस हज़ार रुपये का उसने कुछ खर्च किया और वो हार गया पैसे, या कुछ पैसे कहीं पे लुट गए उसके, बर्बाद हो गए। आप सोच सकते हैं दिमाग पे कितना ज्यादा प्रेशर पड़ रहा होगा। Can you even imagine that? But हम सिर्फ गेम को जस्टिफाई करेंगे कि नहीं गेम की गलती नहीं है। अरे मान लिया गेम की गलती नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तो चीजें रही होंगी, कहीं ना कहीं कुछ तो इंपैक्ट डाला होगा। इस बात से डिसएग्री कर जाओगे कि मेंटल हेल्थ जो है वो नहीं बिगड़ रही है एक्सेसिव Gaming से। आज की डेट में बड़ी बड़ी कंपनीज, गूगल हो या एप्पल हो या जो भी है, वो सब के सब एक्सेसिव मोबाइल यूज़ को गलत मानती हैं। वो खुद अपने मोबाइल फ़ोन्स में ऐसे you know सॉफ्टवेयर्स में चीज़ें इंप्लीमेंट करने की कोशिश करती है कि आप एक्सेसिव एक लिमिट से ज़्यादा मोबाइल फ़ोन यूज़ ना करें। इसके अलावा भी दुनिया है, ये सिर्फ एक टुकड़ा है आपके हाथ में कांच और प्लास्टिक का, इसके अलावा भी चीज़ें हैं। There is a world that exist around it. But नहीं, हमको लगता है यही हमारी दुनिया है। गेम में देख देख के देख देख के एक ही चीज़ को रिपीट पे कोई गेम प्ले देख रहे हैं, मन में लालच आ रहा है, अच्छा हम भी ऐसा करेंगे, हम भी ये सब खरीद लेंगे। यहाँ पे अब वो इन गेम परचेजेस करते हैं आज की डेट में अक्सर, क्योंकि जब से हम बात कर रहे हैं डिजिटल पेमेंट्स की, इतना आसान हो गया है कि पेरेंट्स के क्रेडिट डेबिट कार्ड्स जो हैं उनकी एक्सेस हमको मिल जाती है बहुत बार। बहुत बार मोबाइल में सेव्ड होता है ऑलरेडी पेमेंट्स वगैरह, तो वो दो तीन क्लिक से सिंपल हो जाता है, कोई इतना मुश्किल काम नहीं होता है। बहुत से लोग यहाँ पे पेरेंट्स को ब्लेम कर रहे हैं सोच के कि गलती आपकी है कि आपके पैसे उसने बचे। अरे यार उस नो वो तो एक मासूम बेचारा पेरेंट, उसको तो नहीं पता है ना। सोचो उसने अपना बेटा खो दिया और आप उसकी गलती बोल रहे हो कि उसकी गलती है कि उसने क्यों ख्याल नहीं रखा। मैं मानता हूँ पेरेंट्स की गलती है, लेकिन पेरेंट्स की गलती इस मामले में नहीं है कि वो पे, पेमेंट का ख्याल क्यों नहीं रखा। पेरेंट्स की गलती इस मामले में है कि उस बच्चे को पहले से काबू क्यों नहीं किया, जो शायद आपके पेरेंट्स को भी करना चाहिए अगर आप इस गेम में एडिक्टेड हैं तो। मैं बात सभी पेरेंट्स से कर रहा हूँ। आई मीन कुछ तो देखो, कुछ तो देखो क्या चल रहा है। जस्ट एक मोबाइल दे दिया और कई बार पेरेंट्स जो है वो, I am sorry mind मत करना इस बात को, लेकिन बहुत बार उनका ऐसा लगता है कि बस ठीक है चलो बच्चा मोबाइल में लगा हुआ है, ठीक है, बस डिस्टर्ब तो नहीं कर रहा है ना, ठीक है। वो क्या कर रहा है उस मोबाइल फ़ोन में वो तो देखो कम से कम। वो क्या कर रहा है दिन से शाम लैपटॉप पे, इंटरनेट पे, वो तो देखो कम से कम। कई पेरेंट्स हो सकता है वो अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लेंगे सोच के कि बस ठीक है वो मोबाइल में कुछ ना कुछ लगा रहता है, बस हमें तो कम से कम परेशान नहीं करता है। ऐसे सीन भी हैं, मैं इस बात से डिसएग्री नहीं करूंगा, दोनों एक्सट्रीम्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। मतलब क्या ये डिवाइस जीवन भर के लिए बस ये डिवाइस से चिपक के रह लो, क्या लाइफ सही है हमारी क्या? और ये एक केस नहीं है, ऐसे कितने केसेस हैं, आप गूगल करके देखो एक बार तो आपको मालूम चलेगा। केरला में कोई 22 साल का लड़का है, उसने सुसाइड किया है। किसी ने अपने लाइफ टाइम पेरेंट्स की सेविंग्स पूरी गेम में उड़ा दी है। किसी ने कुछ अटेम्प्ट कर लिया है, किसी को पेरेंट्स ने डांटा तो उसने कुछ अटेम्प्ट कर लिया है, किसी ने पेरेंट पेरेंट्स ने डांटा किसी बच्चे को ज़्यादा गेम खेलने के लिए तो वो घर छोड़ के चला गया है। मतलब पता नहीं कितने सीन हुए हैं ऐसे यार। कहीं ना कहीं तो कुछ मेंटल हेल्थ पे फर्क पड़ता होगा ना। ये टेंडर एज 10, 12, 15 साल की जो एज है ना, इस टाइम पे दिमाग आपका कैसे काम करता है, do you have any idea? आप किस चीज़ से कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते हो, एक सेकंड में जो है वो आप आ, किसी भी तरफ चल पड़ते हो, do you have any idea? लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ Gaming से बढ़ के कुछ मानते ही नहीं है यार कि हाँ बस Gaming Gaming, अरे क्या होगा Gaming का लाइफ में आगे? जो आज की डेट में कोई ई स्पोर्ट्स के चैंपियंस भी होंगे वो भी कम से कम ऐसे तो नहीं उन्होंने 25 घंटे गेम खेल के चैंपियन बने होंगे यार। मॉडरेशन नाम की कोई चीज़ तो होती है ना। आज की डेट में जो टॉप एथलीट्स भी हैं, अगर कोई क्रिकेटर है तो वो 20-20 घंटे क्रिकेट नहीं खेला था उसने बचपन से अभी तक। उसने एक वर्क लाइफ बैलेंस तो बनाया होगा, उसने कहीं तो एक एक you know कोई ढंग का रूटीन तो उसने फॉलो किया होगा, उसने अपना कोई स्केड्यूल तो बनाया होगा यार। वो ऐसे पागलपन में क्रिकेट खेल के गली में नहीं बन गया चैंपियन। लेकिन हम सिर्फ जस्टिफाई इस बात पे कर देते हैं कि नहीं यही तो पैशन है हमारा, इसी में तो हम नाम कमाएंगे। तो नाम कमाओगे तो नाम भी ऐसे नहीं कमाते हैं कि आप उसके अलावा किसी और चीज़ के बारे में सोचो ही ना और फिर आप लगता है कि आप नाम कमा लोगे। Not happening, नहीं होने वाला ऐसा।
मतलब कैजुअल Gaming एक अलग चीज़ है, थोड़ा बहुत हमने टाइम पास के लिए खेल लिया वो एक अलग चीज़ है, लेकिन सोचो वो किस हद तक हमारे दिमाग पे असर कर चुकी है। और जो लोग अभी इस चीज़ को ये बोल के जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये फेक न्यूज़ है, मेरे को तो उनके मेंटल लेवल पे तरस आता है यार। मतलब कोई इंसान जा चुका है, एक तेरह साल का बच्चा है यार, मेरा नेफ्यू है दस साल का भी होने वाला है सितंबर में। मतलब सोचो, मैं इमेजिन करता हूँ अगर अंदर से क्या शरीर में हालत होती होगी। और अगर कोई ये बोलता है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तेरह साल का बच्चा ऐसा नहीं हो सकता, तो आपने शायद न्यूज़ नहीं पढ़ी है। हिंदुस्तान में हर साल दसवीं बारहवीं के जब रिजल्ट्स आते हैं बोर्ड्स के, तो पता नहीं कितने ही कितने सुसाइड्स जो हैं वो अटेम्प्ट किए जाते हैं और काफ़ी बच्चे अपनी जान ले लेते हैं क्योंकि नंबर अच्छे नहीं आए। कहीं ना कहीं तो दिमाग में मेंटल प्रेशर तो होता है ना यार पचास चीज़ों का। मेंटल हेल्थ मतलब एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट तो है ना, ये बात तो आप समझते हैं इस बात को। ऐसा तो नहीं है कि ये सब बातें हवा में होती हैं। कुछ तो कुछ तो दिमाग पे असर पड़ता है मल्टीपल चीज़ों का एक साथ, और वो एक एक करके एक एक करके जब एक लिमिट के पार जाता है तो पता नहीं इंसान क्या कदम उठाता है। प्लीज़ यार मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप एक पेरेंट हैं तो प्लीज़ अपने बच्चों पे ख्याल रखिए कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। गेम्स खेल रहे हैं तो प्लीज़ कोशिश कीजिए कि वो लिमिट में खेलें। पछतावा के सिवा वरना कुछ नहीं रहेगा। हो सकता है पैसे का लॉस हो, चलो कोई बात नहीं, खैर पैसा ही होता है, लेकिन हो सकता है कहीं इससे ज़्यादा बड़ा लॉस ना हो जाए। सिर्फ ये सोच के इग्नोर मत कर दो कि बस वो मोबाइल में लगे हुए हैं तो ठीक है, कुछ पढ़ाई कर रहे होंगे, या ठीक है पढ़ाई बोल के यूज़ कर रहे हैं तो ठीक है, मतलब बस दिन भर करता रहे मोबाइल के अंदर एक बंद कमरे में होकर use. You have no idea कि वो दिमाग के ऊपर कितना नेगेटिव असर डालता है। फिर चाहे वो एक्सेसिव Gaming हो, चाहे वो एक्सेसिव सोशल मीडिया हो, चाहे वो एक्सेसिव कुछ भी हो। स्पेशली आज इस इंटरनेट की दुनिया में जो हमारे खिड़की के जरिए हम ब्राउज करते हैं पूरी दुनिया को, ये बिल्कुल भी एक लिमिट के ज़्यादा अच्छा नहीं है आपकी सेहत के लिए। ये मैं अगर बोल रहा हूँ तो कुछ इस बात का कुछ कुछ जो है वो सच्चाई समझ के इस बात को एक्सेप्ट कर लो आप प्लीज़। मैं रेकमेंड नहीं करता हूँ एक्सेसिव यूजेज किसी भी टाइप के गैजेट का या किसी भी टाइप के मोबाइल फ़ोन का या किसी भी ऐसे गेम का। तो प्लीज़ अगर आप एक पेरेंट हैं तो कंट्रोल कीजिए अपने बच्चों को, देखिए कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, खासकर से वो माइनर्स अगर हैं तो। और बारह तेरह पंद्रह साल की अगर उनकी एज है तो वो बहुत टेंडर एज है, वो किसी भी तरफ डाइवर्ट, किसी भी तरफ इन्फ्लुएंस हो सकते हैं। और अगर आप एक गेमर हैं तो प्लीज़ लिमिट में गेम खेलो यार। ये जस्टिफाई करते हुए कि नहीं ई स्पोर्ट्स में पैसा है, अरे सब कुछ है मान लिया बात, लेकिन still there has to be a routine, there has to be a limitation, there has to be a moderation. आप ऐसा नहीं है कि बस उस चीज़ को आपने बोल के फिर आप चौबीस घंटे गेम खेलेंगे, ऐसा नहीं होता है। You have to maintain a proper you know balance in life. फिर चाहे आपको सोना हो, उठना हो, पढ़ाई करनी हो और बाकी लोगों से मिलना हो, दोस्तों से मिलना हो, वो सब होना चाहिए। सारी दुनिया मोबाइल फ़ोन में नहीं है आपकी, इसके बाहर असली दुनिया है, ये सिर्फ एक हिस्सा है उसका। Please try to understand this. और गेम्स में जब खर्चा करते हो तो तब क्या करो जब कमाने का आपको पोटेंशियल हो आपके पास में, और या फिर आपको पता है कि आपने अपने पेरेंट्स से पूछ के खर्चा किया है। ये बिना पूछे, और जो हमको लगता है ना कई बार कि हाँ बस ठीक है 200 ही तो है, 500 ही तो है, आपको नहीं पता कि 200 रुपये कमाने के लिए कितनी मेहनत लगती है, जो शायद आपके पेरेंट्स ने हो सकता है पूरे दिन भर की कमाई से 200 रुपये इकट्ठा किए हों। तो प्लीज़ समझो उस बात को। जस्ट because आपके पास में ईजी you know spending का ऑप्शन आ गया, आपको पता है कि हाँ ये दो क्लिक से पेमेंट हो जाएगा और मैं ये नया अपडेट कर लूँगा या खरीद लूँगा, बेच लूँगा, जो भी होता है in game, please don't do it. Do it if it's your own money, या फिर अगर आपने पेरेंट्स से पूछा है तो। और पेरेंट्स प्लीज़ ये सब चीज़ों को थोड़ा सा ट्रैक करो कि आपके कार्ड्स का कहाँ पे क्या कौन खर्च कर रहा है, कैसे, पचास नो चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन क्योंकि ये न्यूज़ सुनने के बाद से ना मैं तो हिला हुआ हूँ अंदर से ऑनेस्टली, और मुझे जो मतलब कैसे इस चीज़ को काबू किया जाए ना, मैं बस वो सोच रहा हूँ कि यार how to control, how to control, how to control. वो मुझे कोई क्लियर जवाब मिल नहीं पा रहा है, इसलिए मैं सारे के सारे जो हैं वो ऑप्शन इस वीडियो में डाल के छोड़ रहा हूँ। उम्मीद है यार आपको वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद, वंदे मातरम।